हेलो गाइस, तो कैसे हो, क्या चल रहा है? तो आपका मेरे चैनल में स्वागत है। तो आज के वीडियो में हम रिव्यू करेंगे 2016 की Tamil language psychological comedy film Valeba Raja का, जिसको डायरेक्ट किया हुआ है साई गोकुल रामनाथ ने। फिल्म के लीड कास्ट की बात करें तो डॉक्टर Sethu Santhanam, Vishakha Singh और Nushrat Bharucha. कहानी की बात करें तो कार्तिक, जिसका रोल प्ले कर रहे हैं डॉक्टर Sethu रमन, उस कैरेक्टर के सामने अगर कोई भी ऐसी चीज रख दी हो जहां पे दो चॉइसेस दिखाई हुई हो तो उनमें से एक को चूज करना हो तो वो नहीं कर पाएगा, यानी कार्तिक के लिए वो मुश्किल हो जाता है छोटी से भी छोटी चीज़ के लिए, जैसे कि सैंडविच खाना या बर्गर, और वही चीज़ उसको आगे दिक्कत देने वाली होती है। यानी कि कार्तिक की एक गर्लफ्रेंड है जो उससे प्यार करता है, जिसका नाम है स्वीटी, जिसका रोल प्ले कर रहे हैं Nushrat Bharucha, जो एक नॉर्थ इंडियन लड़की है। इसके अलावा एक और लड़की है जिसका नाम है सालू, जिसका रोल प्ले करे Vishakha Singh, और उस लड़की को कार्तिक के पेरेंट्स ने उसके लिए चूज किया हुआ है और कार्तिक सालू की तरफ भी अट्रैक्ट होने लगता है। तो यहीं पे फिल्म में वो सिचुएशन सेट हो जाती है कि अब इन दोनों के बीच में से, यानी कि स्वीटी और सालू के बीच में से कार्तिक किसके साथ शादी करेगा। तो अपनी इस चीज के सॉल्यूशन के लिए वो डॉक्टर valeba राजा का कांटेक्ट करता है, जिसका रोल प्ले करे Santhanam, जो एक साइकेट्रिस्ट है। तो अब ये दोनों मिलकर किस तरह से इस प्रॉब्लम का हल लाते हैं, वही फिल्म की कहानी है। फिल्म के डायरेक्टर यानी कि साई गोकुल रामनाथ, जिन्होंने पूरी फिल्म को जिस तरह से नरेट किया हुआ है, जिस तरह से सेटअप करके नरेट करने की कोशिश की हुई है, वो सभी चीज़ें फ्लैट नोट के साथ जा रही होती है। उन सभी चीज़ों में हमें ज़रा भी एंगेजमेंट महसूस नहीं होती और उनके द्वारा दिखाया गया वो नरेशन हमारे अंदर कोई भी प्रकार की फीलिंग महसूस नहीं करवा पाता है। इसके अलावा फिल्म में जो कॉमेडी और ड्रामेटिक सिचुएशन सेट की हुई है वो भी पूरी तरह से फ्लैट नोट के साथ जा रही होती है। इसके अलावा फिल्म में जो कैरेक्टराइजेशन थे वो भी डायरेक्टर ने बढ़िया तरीके से नहीं किए हुए। फिल्म में आपको बहुत ऐसी कम चीज़ें देखने को मिलेगी जो आपके लिए वर्क कर पाएगी। इसके अलावा फिल्म में जो कॉमेडी सीन्स देखने को मिलते हैं वो भी आउटडेटेड नजर आते हैं। फिल्म की जो राइटिंग है, जो कहानी है, वो भी बिलो पार है। इसके अलावा परफॉर्मेंस की बात करें तो डायरेक्टर ने लीड कास्ट के पास उतनी बेहतरीन तरीके से परफॉर्मेंस निकलवाया नहीं है। हाँ, Santhanam, Sethu, Vishakha Singh, Nushrat Bharucha जो अपनी तरफ से बेस्ट देने की कोशिश कर रहे थे, लेकिन कैरेक्टराइजेशन ही काफ़ी वीक थे, जिसकी वजह से वो सभी चीज़ें बेहतरीन तरीके से आउटपुट में दिखाई नहीं देती है। इसके अलावा जो सपोर्टिंग कास्ट थे वो बढ़िया थी, लेकिन उसका उतना बेहतरीन तरीके से यूज़ नहीं हो पाता है। तो मैं 2016 की Tamil language psychological comedy film valeba Raja को 3 आउट ऑफ 10 की रेटिंग देता हूं। तो ओवरऑल बात करें तो इस फिल्म को देखते समय आपको ज़रा भी कुछ भी फीलिंग महसूस नहीं होगी। ना तो फिल्म आपको हंसाने में कामयाब रहेगी, ना तो फिल्म का जो ड्रामा है वो आपको कनेक्ट कर पाएगा। तो जब फिल्म खत्म कर लोगे आप तो आपके माइंड में इस फिल्म के रिगार्डिंग कुछ भी ऐसी अच्छी चीज़ें याद नहीं रहेगी। कुल मिला के बात करें तो इस फिल्म को इग्नोर कर दो तो भी कोई फर्क नहीं पड़ने वाला है, इसे स्किप करके दूसरी कोई मूवी आप देख सकते हो। तो बस गाइस आज के रिव्यू में इतना ही था। I hope आपका रिव्यू पसंद आया होगा। अगर रिव्यू पसंद आया तो वीडियो को लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा और भी ऐसे नए साउथ इंडियन मूवी के हिंदी रिव्यू के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा। Thank you.